जो लोग JTET पास हैं, CTET पास हैं, मने मन गुड़ चीरा खैले हैं कि आबरी हमार नौकरी हो जाएगा, बस मजे में है। सारे लोग मजे में हैं कि हमारा नौकरी हो गया। लेकिन इस बात को आप लोग नहीं जान रहे हैं कि इसके पहले मुख्यमंत्री ये भी बोले हैं कि रिजल्ट जो आउट करेगा ओकरा 10 साल का सजा। सिर्फ ये नौटंकी चल रहा है, रियल में ये नियुक्ति नहीं हो पाएगी, और होगी तो हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के रास्ते से जो है ये चलता रहेगा। कितना दिन चलेगा नहीं मालूम। बात को समझिए, जो सारा लड़का 15 भाषाओं से जो हम लोगों का वह जो भी JTET का परीक्षा लिया गया था उसमें 7 भाषाओं को हटा दिए। अब जो 7 भाषा हटा, आप ये पॉलिटिकल स्टंट है, सिर्फ पॉलिटिकल स्टंट है, मैं बता रहा हूं। ये जो 7 भाषा का जो टेट परीक्षा दिया हुआ है, चाहे अंगिका हो, मगही हो, भोजपुरी हो, या सब सारे लोग, वो लोग जो है पलामू के अधिकतर लड़के जो है सो भोजपुरी रह करके दिए, मगही रह करके दिए, बहुत सारे। और जो अगर यदि संथाल परगना की बात करें तो बहुत सारे लोगों ने अंगिका का वह लेकर के भाषा। आप लोगों का सिलेबस में जो पहला पेपर में है तो उसमें एक बोला गया है कि आप एगो जो मैट्रिक में जो भी भाषा से आपने परीक्षा दिया वो भाषा को चुनिए, और दूसरा एक क्षेत्रीय भाषा। आप बताइए कि क्षेत्रीय भाषा में क्या चुनेगा उसे, और उसमें यह भी प्रावधान है कि आप वही क्षेत्रीय भाषा चुनिएगा जो आपका टेट परीक्षा में था, जो JTET परीक्षा में जो भाषा से आपने दिया था उसी भाषा को चुनना है। अगर यदि आप अंगिका को हटा दिए, मगही को हटा दिए, भोजपुरी को हटा दिए और सारी भाषाओं को हटा दिए, जो अगर आप हटा दिए तो वो लड़का किस में भरेगा? बात पहले ये सुन सुन लीजिए, अभी हम CTET की भी बात करेंगे। वो लड़का किस में भरेगा? तो किसी आ, क्या कहते हैं जो हिंदी में भरेगा।
सो बोल देता है। हम नहीं बोल रहे हैं, बहुत लोग बोलते हैं हिंदी में भरेगा। तो जब हिंदी में भरेगा तो लैंग्वेज पेपर वाले क्या करेंगे? और दूसरा बात, जब हिंदी भरेंगे तो मेरिट लिस्ट जो बनेगा तो वो ज्वाइन कहाँ करेंगे, कहाँ ज्वाइन करेंगे वो? अगर यदि रांची के तरफ में उत्तरी दक्षिणी छोटा नागपुर जाएंगे तो कुड़ुख नागपुरी सब वो लोग उसको वहाँ नहीं रहने देगा। अगर खोरठा भाषा क्षेत्र में जाएंगे तो खोरठा वाला संथाली वाला कहेगा मेरे मेरा मेरिट लिस्ट में तुम कहाँ से, तुम हिंदी वाला कहाँ से? जब मेरा भाषा क्षेत्र है, जो यहाँ भाषा पढ़ाने का है, तो तुम हिंदी वाला कहाँ से घुस गया? आप बताइए कि यही पेचीदा फंस रहा है कि नहीं। दूसरा, CTET को जैसा कि प्रावधान बोला गया है, हम नहीं कह रहे, हाईकोर्ट ने कहा है और बाकी लोगों का भी कहना है, और उसका खुशखबरी 18 अगस्त को आने वाला है CTET वाले को कि ये भी देगा। अब वो भी जो ऐसे क्षेत्रीय भाषा से नहीं पास हैं वो भी हिंदी में भरेंगे। बात को समझते जाइएगा। अगर CTET को मान्यता मिल गई, मतलब ये कहा गया है हाई कोर्ट के द्वारा कि आपको प्रत्येक साल टेट परीक्षा लेना है। अगर यदि आप टेट परीक्षा नहीं लेते हैं तो CTET को मान्यता देना पड़ेगा। सुनिए, अब यहाँ के लड़के बोल रहे हैं जो 2016 पास किए हैं, जिनको बाहर कर दिया गया भाषा के आधार पर, और CTET वाले CTET वाले बोले कि मुझे मौका नहीं मिला। तब तक टेट वाले जो भाषा से बाहर, कैसे नहीं मौका मिला? इनको केंद्रीय विद्यालय में नहीं मिला क्या? नवोदय विद्यालय में नहीं मिला क्या? आर्मी स्कूल में नहीं मिला क्या? हमको तो कभी नहीं मिला है। 2016 के बाद जो टेट पास है उसको तो कभी नहीं मिला है, उसको कम से कम केंद्रीय विद्यालय में मिला ना। क्या झारखंड में केंद्रीय विद्यालय नहीं? वहां तो मिला ना। हम सबका बात को रख रहे हैं, हम किसी का फेवर में नहीं है। बात को देखिए कैसे उलझेगा। अगर यदि CTET को भी सरकार दे देती है, 18 तारीख को ये निर्णय आने वाला है कि हो सकता है टेट को, CTET को भी JTET यहाँ पर भरने का, सहायक आचार्य भरने का दे देगा, अलाउ कर देगा। अगर यदि अलाउ कर देता है तो आपसे फिर से नियमावली बनेगी, क्योंकि नियमावली 8 अगस्त से भराने वाली थी। अगर CTET को दे देते तो फिर से नियमावली बनेगी। और अगर CTET को मान्यता सरकार दे देती है तो सरकार खुद फंसेगी।
बात को सोचिए, कहाँ कहाँ फंसेगी? हम नहीं करें, आप ही के साथी लोग कह रहे हैं। जो कल हम बहुत CTET वाले से भी मिलकर के बात किए, JTET वाले उससे बात किए। हम ये कहना चाह रहे थे कि नियुक्ति कैसे हो, नियुक्ति कैसे हो, इस पर हम लोग सारे लोगों से बात कर रहे थे कि आखिर में गलतियां कहाँ हैं, कि नियुक्ति कैसे हो जाए, हमारा छब्बीस हजार छात्रों का भविष्य कैसे सुधरे, इसके लिए हम तमाम संगठन के लोगों से बात कर रहे थे। तो वो कह रहे थे कि अगर यदि भैया CTET को भी मान्यता दे देते हैं तो बहुत सारे पारा टीचर हैं जो CTET पास हैं, जो CTET पास हैं और CTET पास हैं, सरकार ने जो JTET पास किया उनको 2000, 3000, 5000 उनका वेतन बढ़ा के दिया। अगर CTET को भी मान्यता या सरकार दे देती है, हाईकोर्ट दे देती है, तो क्या सरकार जितने भी CTET पास हैं पारा टीचर, उनको पिछले चार साल से जब से वो CTET पास किए हैं तब से उसको जोड़ करके वेतन देगी? बात को देखिए, सरकार खुद फंसेगी, वो पैसा तो मांगेगा CTET वाला। जब यहाँ पर JTET के बराबर हमको वह मान्यता दे दे रहे हैं तो हमको आप वहाँ टेट परीक्षा में काहे नहीं दिए? बात को देखिए, एक धड़ा जो कि अभी हाईकोर्ट में जीता था, जिसमें हाईकोर्ट ने ये कहा कि आप पहले जो नियुक्ति 2012 के नियमावली के अनुसार आप ये हमको छह सप्ताह में दीजिए कि उस पर आप क्या कार्रवाई कर रहे हैं।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।